जाहिंद साथियों, ताथास्तु राम, PCS Institute में आप सभी का सौगत है, आज हम जिस विशय पर चर्चा करने बाले हैं, that is the one of the most important topic for MPPSC mains और वह है introduction, किसी भी answer को लिखते समय, उसके तीन पार्ट होते हैं, introduction, main body और conclusion, इन तीनों मैंसे भी, जो सबसे important part है, वह है introduction, introduction, क्योंकि introduction आपके answer का first impression है, तो आज हम इससे समझने का प्रियास करते हैं, तो start करते हैं आज की class को, यहाँ पर introduction को हम तीन heading में समझने बाले हैं, importance of introduction, दूसरा way to introduce or answer, तीसरा मेरे कुछ suggestions है, जिनको यदि आप follow करेंगे, तो आप अपनी तैयारी को बहतर कर सकते हैं, और अपने introduction में सुधार कर सकते हैं, जदि हम importance of introduction को देखें, आप सभी को मालूम होगा कि MPPSC तीन ट्राइब से question पूस्ता है, थिरी marker, जिसके लिए आपको तीन line दी गई है, और word limit है 10 word, दूसरा type है 5 marker, जिसके लिए space है 9 line और word limit है 50 word, तीसरा है आपका 11 marker, जिसके लिए आपको 40 line या 2 page दिये गए हैं, और word limit है 200, आपको answer writing करते समय, एक line में लगवग 5 सब्दों को लिखना है, फिरी marker वाले जो भी question MPPSC दौरा पूछे गए हैं, वह direct question होते हैं, इनके लिए word limit भी 10 word है, तो आपको इसको टूड़ा point लिखना है, लेकिन 5 marker और 11 marker की answer writing करते समय, इसके 3 हिस्से होंगे, introduction, main body और conclusion, यदि इ सीनों में से मैं बात करूँ, introduction सबसे important part है, क्योंकि जो introduction है, वह आपके answer को attractive बनाता है, और साथ मैं जब copy check करने वाले professor, आपके answer का मुल्यांकन करते हैं, तो वह भी आपके answer से attract होते हैं, और आपकी जो numbers की marking है, वह अच्छी होती है, कई बच्चे बड़ा traditional introduction लिखते हैं, जैसे कारण कई बार वो main body में अच्छा content डालते हैं, फिर भी उनको कम number मिलते हैं, दूसरा बच्चों के मन में दूसरी दो विदा है, कि हम कितना space use करें introduction को लिखते समय, 5 marker में limited space दिया गया है, इसलिए 5 marker के question को लिखते समय, आप एक line में अपने answer को introduce करें, और ज्यादा necessary हो, तो आप third line का प्रियोग भी कर सकते हैं, अच्छा introduction लिखना इसलिए जरूरी है, introduction आपके answer को systematic बनाता है, 11 marker के जो पिष्ण है, इनको लिखते समय, आप 2-3 line में अपने answer का introduction लिख सकते हैं, क्योंकि यहाँ पर परयाप्त space है, दू introduction को लिखते समय, आपको दो चीज़ों को समझना पड़ेगा, पहला आपको समझना पड़ेगा keyword को, तो दूसरा आपको समझना पड़ेगा कि question की demand क्या है, keyword जैसे मालो, यहाँ पर एक question आगे चर्चा करने वाला हूँ, उर्जा इस्थनांतरन के तीन तरीके बताईए, तो पहले तीन तरीके तो बताने आपको, लेकिन पहले आपको define करना उर्जा इस्थनांतरन को, demand की किस type से question है, कि आपको, जो आपका question है, उसको आप current affairs के साथ जोड सकते हैं, या आप उसमें data को add कर सकते हैं, या किसी report का सहरा ले सकते हैं, तो demand के according आपको अपने answer को बनाना पड़ेगा, अब यहाँ पर चर्चा करते हैं, पहला है define the keyword, जडि मैं यहाँ पर बात करूँ, जैसे कोश, पहले तो मैंने यहाँ पर जो भी प्रिष्ण लिये हैं, वो है last mains के प्रिष्ण है, आपको बता होगा, MPPSC ने 2021 में last mains लिया है, तो मैंने यहाँ पर जो भी उधारन लिये हैं, वो 2021 के mains के लिए हैं, ताकि आप आपको मेरी बात और वहतर तरीके समझ में आ सके, यहाँ पर प्रिष्ण आया है, 21 mains में, 5 marks में, उस्मा इस्थनांतरन के 3 तरीके क्या हैं, तो आपको 3 तरीके तो लिखना है, लेकिन उससे पहले एक line में आपको define करना है उस्मा इस्थनांतरन को, heat transfer को, तो यहाँ पर माध्यम से दूसे माध्यम इस्थनांतरन ही उस्मा इस्थनांतरन है, और इसकी कितनी विदियां, 3 तीन, आपको पता होगा, चालन, संबहन और बिकरन, वो हम main body में लिखने वाले हैं, लेकिन आज की class में हम जो भी चर्चा करने वाले हैं, इंट्रोडक्शन पर, आगे की class को to the point लिखें, जैसे मालो आपसे question पूछा गया है, परा बरतन के बारे में पूछा गया है, अब बरतन के बारे में पूछा गया है, तो आप यहाँ पर इन चीजों को एक line में जरूर define करें, यहाँ पर पूछा गया है, 21 mains में, 11 marks का question आया है, जो आला मुखी उदगार की पिरकिरिया से निर्मेश इसलागिर्ती बताईए, डिसक्राब दा टोपोग्राफी किरेटेड वाइदा प्रोसेस और बॉलकेनो इरॉप्सन, यहाँ यहाँ पर बात करूँ, आपको जोला मुखी से निर्मेश इसलागिर्तियां बता नहीं है, लेकिन यहाँ पर पहले जो जोला मुखी एक करेंड का टॉपिक है, कई सारे वॉलकेनों आते रहते हैं, तो यहाँ पर 2023 में, हाली में, हवाई दीप में, मौना लोगा, जोला मुखी में उद्गार हुआ है, तो आप यदि इस तरीके की बातों को अपने आंसर में एड करते हैं, तो इससे आपका आंस इससे परवत, पठार, क्रेटर, कॉल्डिर, उन सब के बारे में लिखेंगे, इनके बारे में आगे चर्चा करेंगे कि कैसा में बॉर्डी में फॉर्मेट होना चाहिए, यहाँ पर आज की क्लास में जो भी बात होंगी, वो के बल इंट्रोडक्शन को लेकर होंगी, पर आप स्वास के छित में योगदान तो बताएं, लेकिन पहले सुरुबात करते समय, पहले बायो टेकनलोजी को दो लाइन में इंट्रोड्यूज करें, यहाँ पर वो लिखा हुआ है, तो आपको किसी भी आंसर को लिखते समय, जो भी आपको कीवर्ड हैं, उन कीवर्ड को जरूर दिफाइन करना है, फिर उस आंसर के बारे में आगे चर्चा करनी है, यहाँ पर दूसरा तरीका है, और जो सबसे अच्छा तरीका भी है, कि किसी भी आंसर को लिखते समय, आप करेंट अफेर्स के साथ जोड़ने की कोसिस करें, जैसे यहाँ पर लिखा हुआ एक किलॉनिंग को एक्स् प्लैन करेंगे, साथ में किलॉनिंग को करेंट अफेर्स के जोड़ने की बात करेंगे, यहाँ पर जैसे मैंने यहाँ पर लिखा हुआ है, हाली में, 2023 में मार्च में भारत का पृ तर्थम गाय क्लॉन गंगा विक्सित किया गया है, जैसे फाइब मार का question है, यदि आपको लग रहा है कि हमारे पास space कम है, तो आप इन sentence हैं, इन sentence को छोटा कर सकते हैं, यहाँ पर cloning है, इसको काट सकते हैं, आप इतना बस लिख सकते हैं अलेंगे बिधी है जे, बिधी से एक जीब से दूसरे जीब को तैयार करना, और फिर इस उधारन को भी आप sort में लिख सकते हैं, यदि आपके पास space की और कमी है तो, ठीक है, बाकी फिर आगे इसको आप main body पर आ जाएंगे, जैसे मैं बात करूँ, यहाँ पर question लिखा है, भारत में वेरोजगारी दूर करने के प्रियास बताईए, अच्छा, यहाँ पर जो question है, यह economy का question है जब भी अर्थ वेबस्ता का question आपके exam में आए तो आपको हर एक question को current affairs के साथ जोड़ना है current affairs के साथ जोड़ने के लिए, आप आर्थिक survey जो आता, उसका प्रियोग कर सकते है आप budget का प्रियोग कर सकते है आप देखा होगा कई सारे सूचकांक आते हैं, इंडेक्स आते हैं national और international level पर जैसे गरीवी को लेकर, विरोजगारी को लेकर, भुकमरी को लेकर, आप इन index का प्रियोग कर सकते है इनकी ranking का प्रियोग कर सकते है तो आप इस तरीखे से अपने answer को introduce कर सकते हैं जैसे यहाँ पर बिरोजगारी दूर करने के प्रयास है, तो पहले आप यहाँ पर बिरोजगारी को समझाईए और फिर उसके प्रियास बताई लेकिन बिरोजगारी को समझाने के बाद आप इसे current affairs के साथ जोडने का प्रियास करें यहाँ पर लिखा है बिरोजगारी reference दी हुई है और साथ मैं मैंने यहाँ पर उसे current में जोडने के प्रियास किया कि भारत में बिरोजगारी की दर कितनी है, 3.2% 2022-23 में, जैसे यहाँ पर remote sensing के अनुपरियों पूछा गया है, 21 mains का question 11 marks में आया हुआ है, जब भी science and technology की कुछ भी बात हो, चाहे आपके remote sensing satellite हो, चाहे communication satellite हो, चाहे nanotechnology की बात हो, बायो technology की बात हो, तो आपको इन सब topic को अपने current के साथ जोड़ना है, आपने देखा होगा, इस row remote sensing satellite को लेकर या communication satellite को लेकर लगातार काम करने में लगा है, तो आपको इन सब चीज़ों को cover करना है, तो यहाँ पर पहले आप definition लेखेंगे report sensing की, then आप इसको क्या करेंगे, current के साथ जोड़ने के लिए, मैंने एक यहाँ पर data का यूज किया है, भारतिय वन सर्वेक्षन रिपोर्ट, 2011 में, रिसोर्स है, sorry, 2021 है, 21 है, मैं resource said to सुदूर संबेधी उपगरय का उपयोग किया गया है, इस तरीके से आप अपने answer को current affairs के साथ जोड़ सकते हैं, current affairs के साथ अपने answers को link करने के लिए मेरे कुछ suggestions है, सबसे पहले तो भाई, आप लोग, आप सभी विद्यारतियों को, MPPSC का syllabus बहुत अच्छे से याद होना चाहिए, चाहे वो pre का syllabus हो, चाहे mains का, और आपको mains के syllabus के जब सारे topic याद होंगे, इसके बाद आपका काम है कि आपको daily current affairs पढ़ना है, daily newspaper रीड करना है, जिससे होगा क्या कि जब आपको आपका syllabus याद होगा, तो syllabus के जो भी topic आपको दिये गए हैं, उनसे सम्मंदे जब कोई news आएगी, तो आप उन्हें अपनी एक copy में note करना इस्टार्ट करें, मालो remote sensing satellite हमको दिया गया syllabus में, और remote sensing से related कोई भी news आ रही है, तो आप अपनी copy में उसे add करें, दूसरा आप लोग Google सर्च का भी साहरा ले सकते हैं, आपको कोई चीज से related current affairs देखना है, तो गूगल में सर्च करें, उसमें latest news आती है, तो उनसे related चीज आप अपनी copy में add on कर सकते हैं, यदि मैं आगे बात करूँ, यहाँ पर जैसे question पूछा गया है, भोगतान संतलन में असामाननेता है, कि कोई 5 परमुक कारण लिखिये, एवन भारत के संदर में इसे दूर करने के उपाय बताईए, 21 mains का question है 11 marks में, तो मैंने इसे आर्थिक सर्वे 2022-23 से जोडने का प्रियास किया है, आर्थिक सर्वेक्षन रिपोर्ट 2022-23 के अनुसार जहां, व्यापार निर्यात जो export है, 32.8 billion डॉलर रहा, वहीं ब्यापार आयात 55.7 billion डॉलर था, अर्थात आयात जादा है किसे नर्यास से, यह इस्तिती भुक्तान में असुंतलन में असामानता को इंगित करती है, जिसके कारण निम्ने, अब आप समझें, मैं जब इस तरीके से अपने अंसर को इंटर्डूस करूँगा, तो आप समझ सकते हैं कि एकजामनर को लगने वाला है कि मैंने बागी आंसर को बहुत अच्छे बहतर तरीके से लिखा है, तो यहाँ पर मैंने आर्थिक सर्वे की रिपोर्ट का प्रियोग किया है, तो अभी तक जो मैंने बात की, वो बात की थी करेंट अफेर्स की, लेकिन कुछ पिष्ण ऐसे आते हैं जिनको आप करेंट अफेर्स के साथ नहीं लिंक कर सकते, तो उन परिसनों को लिखते समय हमको फैक्ट और इनफॉर्मेशन का उपियोग करना है, जो उन टॉपिक से रिलेटेड सबसे इंपोर्टन फैक्ट है, जैसे मालो कभी भीडागाट जलपरपात, भीडागाट बॉटरफॉल के बारे में पूछा जा रहा है, तो आप उहाँ पर यूज़ करिए कि विस्व का एक मात्र बॉटरफॉल जो मार्वल रॉक्स पे बना है, तो आप सबसे इंपोर्टन डिटा का प्रियोग किए, मालो कालिदास के बारे में पूछा जा रहा है, तो आप यूज़ करिए भारत के सेक्सपियर, ज़िए मैं यहाँ पर बात करूँ, जैसे कोशन पूछा गया है, 21 मेंस में, 11 मार्क्स में, की मालवा पठार की भौत एक बिसेस्ता हैं बताईए, तो यहाँ पर फिजिकल फीचर्स तो बताने हैं, लेकिन पहले उससे पहले किसको इंटर्डूस करना है, मालवा पठार, अब कई वच्चे क्या करते हैं, 11 मार्क का कोशन है, कई वच्चे क्या करते हैं, पहले पठार को इंटर्डूस करने लगते हैं, फिर मालवा पठार पर आते हैं, इंद और उज्जेन संभाग मत्यप्रतेश की सबसे बड़ी इस्तला किरती है जिसकी भौतिक विसेश्था है निम्न है तो मैंने यहाँ पर अपने इंट्रोडक्शन को फैक्ट के साथ जोडने का प्रयास किया है और जियोग्राफी में आप इस तरीके से कर सकते हैं एदि मैं next person पर आउं यहाँ पर लिखा है कि राष्टिय माना वधिकार आयोग की मुह सीमाय क्या है जो national human right commission के बारे में पूछा गया है तो आपको धियान रखना है कि जब भी commission के बारे में पूछा जब भी आयोग के बारे में पूछा जाए तो आपके syllabus में जो second paper है उसमें 10 से 11 आयोग दिये गए हैं और इन आयोग को आपको पता होगा दो टाइप से हैं एक है संबिधानेक आयोग और एक है संबिधानेक आयोग संबिधानेक आयोग को लिखते समय आप आर्टिकल का प्रियोग कर सकते हैं जैसे मालोब भारती निर्वाचान आयोग से related question आया है तो आप आर्टिकल 324 से लेकर 329 तक की बात कर सकते हैं या जब संबिधानेक आयोग आपसे पूछे जाएं तो यहाँ पर या आप अधिनियम के बारे में बात कर सकते हैं अधिनियम या आप इसके अंदर की धारा का प्रियोग कर सकते हैं कौन सी धारा में उस प्रिकार की बात की गई है जैसे यहाँ पर जब राश्टिमानावदीकार आयोग पूछा गया है आपको पता National Human Rights Commission एक सामवेदे कायोग है तो यहाँ पर मैं इसका अधिनियम उप्योग कर सकता हूँ इंट्रोडक्शन लिखते समय कि राष्टि मानावधिकार अधिनियम 1993 की धारा तीन के तहत है जी तहत गठित मानावधिकार आयोग की सीमा है निमने तो इस तरीके से आप समझेए कि अब इंट्रोडक्शन कितना सुंदर लग रहा है तरीका हो सकता है तो सम्विदान को लिखते समय आपको ध्यान रखना है आपके इंट्रोडक्शन में आर्टिकल का प्रियोग करना है आपको कॉंश्यूशन अमिड्मेंट का प्रियोग करना है मालोप पंचायती राज की बात हो रही है तो आप 73 कॉंश्यूशन अमिड्मेंट की बात कर सकते हैं तो इन फैक्ट को डालना है ताकि आपका आंसर अट्रेक्टिव लगे यहाँ पर जैसे कोश्चन आया है कर सकते हैं क्या गोल है इस तरीके से आपने इंट्रेक्शन को बना सकते हैं तो साथ में आपको यादखना इंट्रेक्शन लिखते समय आपको अच्छे सब्धों का प्रियोग करना है यहाँ पर मैंने एक सब्धी उसकी आप महला सकती करन हे तू, 22 जन्वरी 2015 को घोसित बेटी बच्चा और बेटी पढ़ाओ योजनाग के तत्विर निम्न है तो इस तरीके से आप अपने इंट्रोडक्शन को इंट्रड्यूस कर सकते हैं तू, यहांसे पूचा गया है, फाईम मांक्स LET क्या है, जब भी सिस्था के में स्र 40 को जरें इंटोरक्शन को आया है मालो आप अप से ब्रह्म्य समाज के बारे में पूचा जा रहा है तो आप राजाराब मोहन राए के बारे में बता सकते हैं आप 1828 के बारे में बता सकते हैं आप लिख सकते हैं वो है एक सामाजिक धार्मिक सुधार के लिए एक संस्ता थी जैसे यदि मैं भाराज सिवक मंडल की बात करूँ तो 12 जून 1905 को गठित गोपाल किष्णिक गोखले द्वारा भाराज सिवक मंडल राजनितिक तता सामाजिक संस्ता थी अब आगे आप अपने में आंसर पर आजाईए तो इस तरीके से आप अपने आंसर को इंटर्ड्यूज कर सकते हैं और तरीके हम देखें यहाँ पर जैसे सिवाजी के बारे में पूछा गया है कि सिवाजी के पिरसासन पिरबंदन की बिवेच न कीजिए discuss the administration of सिवाजी 21 mains का question है 11 marks का आपको याद रखना है जब भी इतिहास का कोई question आए तो यहाँ पर आपको जो fact use करने है वो है use करने है पहला तो उस सासक की पदाबदी पदाबदी के बारे मारे लिखना है दूसरा आप use कर सकते है वो है इनसे related कोई source हो कोई source हो या कोई book हो इसमें इनकी जानकारी मिलती है या आप किसी अविलेक की चर्चा कर सकते है इन description की चर्चा कर सकते है या फिर आप लोग इसमें किसी राजा को किसी विसेश ब्यक्ती दोरा कोई उपाद ही दी गई हो उसके बारे में चर्चा कर सकते हैं या किसी विसेश इतिहासकार के दोरा उस राजा के बारे में कुछ कहा गया हो जैसे आपको पता होगा, बिंसेट इसमित ने समुद्र गुप्त को भारत का नेपूलियन कहा है, तो आप यहां से आंसर की सुरुवात कर सकते हैं, जैसे मैंने सिवाजी के बारे में लिखने का जो प्रयास किया है, तो मैंने उनके समय से स्टार्ट किया, सत्रवी सताब्दी में हिंद सौराज, हिंद सौराज के संस्थापक के रूप में महराज सिवाजी ने संपर्भू तता स्वदेसी सामराज की इस्थापना की, जिनके सासन प्रवंदन की निमने बिसेशतना हैं, और आप इस पर, अपने मेन उस पर आ जाईए, मेन बॉड़ी पर आ जाईए, इस तरीके से आप अपने हिष्टी के आंसर को लिख सकते हैं, नेक्स्ट पर हम आएं, इतिहास काई प्रशन है, जैसे पूछा गया चोल कालीन इस्थानी प्रसासन, MPPSC का बड़ा फैबरेट टॉपिक है, पाए पिडियो चाए मेंसो का वर्णन कीजिए, तो आपको पता ह होगा कि यहां पर जो राजात tutaj, परांतक, परांतक फश्ट है वो नाम, परांतक फश्ट के काल मैं रचत, उत्तर मेरु अभिलेग, तो यहां पर आप अभिलेग की चर्चा कर सकते हैं, क्यों चोलों का इस्थानी प्रसासन है, उसकी जानकारी उतर मेरु अभिलेग से मिल तार आंसर राइटिंग करनी पड़ेगी और हम बात करें यहां पर लिखा है जैसे कोश्चन आया हुआ है 21 mains में 11 marks का कि संग लोक से वह आयोग का क्या महत्व है इनमें सुधारेतू सजावों का बढ़न कीजिए तो यहां पर मैंने आपको बता है जब भी कमीशन की बात हो तो आपको पता है संग लोक से वह आयोग एक सम्यधान एक आयोग है कमीशन है तो इसका introduction को लिखते समय आप article का प्रियोग कर सकते अनुच्छेद का प्रियोग कर सकते हैं यहाँ पर लिखाए तो अनुच्छेद 315 में इसकी चर्चा है तो इसका उप्योग करते समय हम अपने answer को लिख सकते हैं इसका उप्योग करके आगे हम चर्चा करें और अन्य तरीके क्या है किसी answer के introduction को लिखते समय आप अधिनियम का प्रियोग कर सकते हैं एक्ट का प्रियोग कर सकते हैं जैसे मालोग आपको पता हो गया पर्याबरन सनक्षन अधिनियम 1986 है तो आपको पर्याबरन से लिटर जब कोई बात हैं आ रही है तो आप उस अधिनियम का प्रियोग कर सकते हैं इवन पर्याबरन की जब definition लिखने आए तो पर्याबरन सनक्षन अधिनियम 1986 में जो environment की definition दी गई है उसको आप लिख सकते हैं यहाँ पर कोश्चन है आया हुआ है कि जन्व मृत्यू समंग को समझाईए तो यहाँ पर जन्व मृत्यू समंग अर्थात एक निश्चित अबदी में जन्व मृत्यू आदी का लेखा जोखा रखना इसे हेतू जन्व मृत्यू पंजियन अधिनियम 1969 कारणत है तो इस तरीके से आप अपने अंसर को अधिनियम के दौरा add on कर सकते है साथ मैं जन्व मृत्यू समंग जो अधिनियम है इसमें हाली में संसोधन भी हुआ है तो संसोधन को भी आप अपने अंसर में जोड सकते हैं ताकि आप अपने अंसर को करेंट के साथ लिंक कर पाएं या पिर दूसरा तरीका है किसी समीती की रिपोर्ट के बारे में लिख सकते हैं जैसे यहाँ पर आपको पता होगा जो न्यू एजुकेशन पॉलसी आई है कोशन 21 मेंस का है 11 मार्क्स में कि नभीन सिक्षा नीती के 5 प्लस 4 प्लस 3 प्लस 4 फॉर्मूले को समझाईए यहाँ पर तो आपको पता होगा जो नई सिक्षा नीती आई वह कस्तूरी रंगन समीती की रिपोर्ट के आधार पर आई है तो आप उसकी चर्चा कर सकते हैं कि कस्तुरी रंगन समीती की रिपोर्ट को आधार बनाकर तैयार नभीन सिक्षा नीती 29 जुलाई 2020 को लागू हुई इसके तहत 5 प्लस 3 प्लस 3 प्लस 4 फॉर्मूले को अपनाया गया है तो आप किसी भी समीती का उप्योग कर सकते हैं जैसे आपको पता होगा बैंकिंग रिफ समीतियों का प्रियोग भी कर सकते हैं कमेटियों की रिपोर्ट का प्रियोग भी कर सकते हैं कुछ डेटा ऐसा होता है जो काफी लंबे समय में चेंज होता है जैसे यहाँ पर आप अपने आंसर को लिखते समय नैस्नल फैमिली हेल्थ सर्वे की रिपोर्ट की चर्चा कर सकत और अभी हाली में जो आया है, वो National Family Health Survey 5 आया है, वो जे आया है 2019-2020 में, जैसे मैं बात करूँ, जो National Family Health Survey फोर आया था, वो है आया था 2015-16 में, तो एक बार इस रिपोर्ट को पढ़कर, आप इस रिपोर्ट का काफी लंबे समय तक प्रियोग कर सकते हैं, और कई सारे आंसर में प्रियोग कर सकते हैं, जैसे इसमें National Family Health Survey में, महलाओं से रिलेटेड, को पोसन की, बाल विवाय की, एनीमिया की, इने सब विस्यों पर चर्चा है, और इस से रिलेटेड टॉपिक आते हैं, तो इन रिपोर्ट का आप लोग प्रियोग कर सकते हैं, यहाँ पर जैसे कोशन ह भारत में, बाल विवाय की स्थिती एवं कारण को इसपष्ट कीजिए, तो मैं अपने इंट्रोडक्शन को लिखते समय, फाइब मार का कोशन है, इसमें इसको लिखते समय, नैसनल फैमिली हेल्थ सर्वे 5 के अनुसार, भारत में 23.3% महलाओं की साधी 18 वर्स से पहले हो ज जनगर्ना रिपोर्ट, जनगर्ना प्री का बड़ा important topic है, चाहे भारत की जनगर्ना हो चाहे MP की जनगर्ना हो, हर साल कोश्चन आते हैं, तो जो प्री में आपने जनगर्ना के बारे में पढ़ा है, उस data का आप यहां पर प्रियोग करिए, और आपको पता जनगर्ना एक ब बिस्यों पर चर्चा होती है आपको पता होगा कि sex ratio पर चर्चा होती है जनसंग के अब रद्धी पर बड़ चर्चा होती है साक्षरता पर चर्चा होती है तो उन सब से related topic को लिखते समय आप इन सब रिपोर्टों का साहरा ले सकते हैं जैसे मैं बात करूँ कोश्चन है 21 mains का कोश्चन है 5 marks में आया हुआ है कि 2011 की जनगर्णा की अनुसार भारत में महलाओं की सैक्षिक इस्तितिक क्या थी तो पहले आप अपने answer को इंट्रडूस करिए तो यहां पर लिख सकते हूं 2011 की जनग आपको पता होगा आपके answer को लिखते समय आप जो SDG है sustainable development goal है इसके जो 17 लक्ष है 17 goal है इन goal के बारे में लिख सकते हूं और आपको पता होगा इनको हमने लाए थे 2015 में और इनको प्राप्त करने का target है 2030 और इस SDG में सभी विस्वों पर चर्चा की गई है चाहे जलवायू हो चाहे आपका भुकमरी हो गरीबी हो विरोजगारी हो सारी विस्वों पर चर्च कर रहे हैं तो आप इनके लक्ष के बारे में लिख सकते हैं कि जैसे यहां पर question है कि जलवायू परिवर्ता नियंतरन के आदार नियंतरन के भारत सरकार के प्रियास बताईए तो आप प्रियास तो बताईए लेकिन प्रियास को बताने से पहले आप लिख सकते हैं आंसर में आप इस तरीके से अपने आंसर को इंडिडूस कर सकते हैं. और जब भी सरकार के प्रियास पूछे जाएं, तो सरकार दोरा जो लक्ष रखे गए थे, आप उनके बारे भी लिख सकते हैं. जैसे 2017 तक हमारा लक्ष था जीरो कार्वन उतसरजन के बारे भी तो आप इन सब का भ लिखा है कि भारती है राजनीती जाती के राजनीती करण से राजनीती के जाती करण की और अग्रसर है इस्ट प़स्ट कीजिए 41 मेंस का कोशन है 11 मार्क में आया है तो इस परकार जब कोई quotation पूछा जा रहा है या कोई चीज लिख के दी है तो आप क्या करें कि जिस जगह से इस चीज को लिया गया है यदि आपको उसके बारे में मालूम है तो वहां से अपने introduction की इस चीज करें जैसे रजनी कोठारी की पुस्तक है कास्ट इन इंडियन पॉलिटिक्स में इस स्टेटमेंट का बर्णन है बर्णन किया गया भारती राजनीती में जाती का राजनीती करन से राजनीती का जाती करन हो रहा है तो आप introduction यहां से इस चार्ट करें फिर अपनी बा आया 11 marks में कि एहल्या भाई के व्यक्तित्व योगदान का मूल्यांकन कीजिए तो आप यहां पर एक राइटर है जॉन मालकम उनकी बुक का चर्चा कर सकते हैं उनकी बुक है memory of मालवा में रानी एहल्या भाई को अभिमान से परे अदुत्ति एवां असाधरन मूर्ति कहा है और एहल्या भाई होलकर का आप समय लिख सकते हैं जैसे मैंने बात की थी पहले भी वाई उनका समय अब दी लिख सकते हैं तो इस तरीके से आप इस आंसर का introduction को लिख सकते हैं कुछ एक तरीका और हो सकता है वो है कि आप कुछ question ऐसे आते हैं जिनको आप quotation के साथ भी start कर सकते हैं जैसे 21 means में 11 marks में question आया है कि भारत के संदर्म में पर्यावर्णिय सिक्षा बाजागरुकता कारी करम का बनन कीजिए 11 marks का question है quotation को आप कोसिस करें जब कभी लिखने का मन हो 11 marks से question में लिखें 5 marks में न लिखें यहाँ पर लिखा है माता भूमी पुत्रों एहम प्रत्विया की भावनाओं को प्रवल बनाने तथा आत्म आत्म साथ करने है तू पर्यवर्णी सिक्षा आवस्षक है पर्यवर्णी सिक्षा अर्था तपर यहां से आप अपने आंसर की में बॉड़ी पर आ सकते हैं तो आप लोग इन तरीकों से अपने इंट्रोड़क्शन को बहतर बना सकते हैं लेकिन मेरा suggestion होगा पहले सभी विद्यारतियों से कि भाई आपको syllabus को बहुत अच्छे से याद करना है देली current affairs पढ़ना है जो भी आपके syllabus के topic हैं उनको current affairs के साथ link करना है जो topic current affairs के साथ link नहीं हो सकते उनको आपको अच्छे facts लिखने हैं जो prelims में आप facts पढ़ते हैं उन facts का आप main answer writing में करें यदि इन सब चीजों का आप follow करेंगे तो आप अपने answer को बहतर बना सकते हैं और यदि आप introduction बहतर बना लेंगे तो फिर आपकी बाकी चीजों पर हम जो main body है और conclusion है उस पर आगे की classों में चर्चा करने वाले हैं तो आज के लिए धन्यवाद